असलामेकूब से के कि एक चलें तो निश्य आइखे कर दमें एक फोलामें अगर 5 पॉंट ड़ाये मूंट मोई तक सायर और पर कहां आएगा बार का effect होता है दर्मयान वले sign पर, अगर बार से पहले minus का sign है, अब क्योंकि मेरे पास यहाँ minus का sign है, तो मैं क्या करूंगे, इन दो values के दर्मयान जहां हमारे पास plus का sign था, उसे change करके minus के sign में convert कर देंगे, that's it, और बार का कोई ऐसा मकसद नहीं है, जैसे bracket से पहले minus का sign हो, तो तो तुमां sign चेंज कर दिये जाते है, as it is, bar से पहले minus का sign हो, तो अंदर werley sign चेंज हो जाते हैं, अब आपने क्या करना है, इन को minus करने का क्या तरीका है, जैसे मैने आपको पहले बिताया था, कि अगर plus आजाए, तो आप पहले plus करें, फिर minus करें, अ माइनस करना है, rough work में किस तरह से करेंगे, 5.64 माइनस करते हुए हम जिस चीज को focus करते हैं वो यह के point के नीचे point आना चाहिए, आप जब decimals को plus या minus करोगे, multiply यह डिवाइट करते हुए इस चीज को नहीं देखा जाता, लेकिन जब आप plus या minus करोगे, तो आपने दिहान में रखना है कि मैं दो वैलिउस जब लिखूं तो मेरा पॉइंट के नीचे पॉइंट आए उसके बाद हम देखेंगे फर्दर पॉइंट से पहले पॉइंट के बाद कर क्या डिफरेंस होता है या फिर वो पॉइंट के बाद है इट्स अप टू यू के जहां पे आपको नजर आएगे कोई डिजिट नहीं है आप वहां डिरेक्ट जिरो लगा देंगे रूल याद रखना है कि मायनस या प्लस करते हुए डेसिमल को पॉइंट के बिल्कुल नीचे पॉइंट आना चाहिए मल्टिप्लिकेशन या डिवियन की बात नहीं कर रही मैं प्लस या माइनस की बात नहीं हूँ जब आप plus या minus करेंगे तो point के नीचे point आएगा फिर आपने बाकी values को as it is लिखना है आप क्योंके मेरे पस यहां कुछ नहीं था तो मैंने क्या लगा दिया 0, 4 में से 0 minus किया, 4, यह 6 में से 9 minus नहीं हो सकता तो क्या करें, कुछ भी नहीं करना, आपने जैसे बचपन में, 2 में, 3 में, 4 में minus करना सीखा है आप यहां से carry ले लेंगे, यह बन जाएगा 4 और यह हो जाएगा 16 16 में से 9 minus कर दें, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 7, मेरे पास बाकी क्या रहे जाएगा 7, point के बिलकुल नीचे point, point अपनी जगा चेंज नहीं करेगा, point के बिलकुल नीचे point 4 में से 2 minus किया तो 2, मेरे पास क्या आगया, 2.74, इसमें से भी क्या minus करना है, 1.2 तो मैं point के नीचे point, point से पहले 1, point के बाद 2, अब again 4 के नीचे कुछ नहीं है तो हम खुद से क्या लगा देंगे, 0, 4 में से 0 minus किया, 4, 7 में से 2 minus किया, 5, point के बिलकुल नीचे point, 2 में से 1 minus किया, 1 मेरे पास answer क्या आगया, 1.54, curly bracket और square bracket, next step देखें, अब हमने किसको solve करना है, curly bracket को अब curly bracket में मेरे पास multiply भी हो रहा है और divide भी हो रहा है, आप सबसे पहले इन दो values को आपस में multiply कर दें multiply करने के लिए आपने simple दो values को लिखना है, 125, यहाँ पर point है, 3.85 5.5s are 25, 2 carry, 5.2s are 10, 10 में 2 plus किया 12, 1 carry, 5.1s are 5 और 1, 6 8.5s are 40, 0, 4 carry, 8.2s are 16, 16 में 4 plus किया 20, 0, 2 carry, 8.1s are 8, 8 में 2 plus किया 10 5.3s are 15, 1 carry, 3.2s are 6 और 1, 7, 3.1s are 3, 5, 2, 6 और 5 को प्लस किया 11, 1 carry, 8, 4. अब हमने point लगाना सीखना है, जब आप point लगाएंगे तो आप क्या चेक करेंगे, कि मेरे पास total point के बाद कितनी values आ रहे हैं, total, total means इसमें point के बाद कितनी values हैं, दो, इसमें point के बाद कितनी values हैं, दो, 2 and 2 is 4, आपने right hand side से start करना है, और 4 values के बाद point लगा देना है, तो ये आपकी simple multiplication हो जाएगी, किस तरह से मैं आपको करके दिखाती हूँ, ये 2 और 2, 4, 1, 2, 3, 4, 4 values के बाद आप point प्लेस कर दें, तो ये आपका answer आजाएगा, इसे calculator प minus करते हैं, तो point के नीचे point लगाते हैं, जब हम multiply करेंगे, तो आप कभी भी point के साथ, यहाँ, यहाँ, कहीं पर भी point प्लेस नहीं करेंगे, direct answer में करेंगे, और answer में करने का method मैंने आपको बता दिये, कि 1, 2, 3, 4, 4 values हैं, तो आप right hand side से 4 values काउंट करें, और 4th value के बाद प्ल 4.8125, divided by 1.54, 2 प्लस, point को खतम कर लें, point की जगा लगा दें, 1, बाकी values की जगा 0, divided by point की जगा 1, बाकी values की जगा पे 0, 2, 2 प्लस, divide का sign है, हमने सीखा था, कि अगर divide का sign आ जाए, तो हम क्या करते हैं, multiply का sign लगाते हैं, और reciprocal ले ले लेते हैं, यह two zeros, इस two zeros से कट गे, कोशिश करनी है, आपका जो denominator है, वो zeros में रहे, उसकी reason में आपको तब बताऊंगी, जब हम इसको further solve कर लेंगे, ता इससे आ 4, 8, 1, 2, 5, divided by, इन दोनों को multiply कर देंगे, 1, 5, 4, 0, 0, इसको divide करना आपके लिए असान है, क्योंकि हम पहले भी इस तरह की questions division में कर चुके हैं, आपने क्या करना है, numerator यानि 4, 8, 1, 2, 5 को अंदर रखना है, 1, 5, 4, 0, 0 को बाहर रखना है, आपने 1, 2, 3, 4, 5, यह 5 digits हैं, 1, 2, 3 4, 5, यह भी 5 digits हैं, आपने देखना है कि इसको किस से multiply करूं तो, यह या इस से कोई छोटा number आजाए, पहले मैं इसको 2 से check करूंगी, 0, 0, 4, 2, 0, 8, 5, 2, 0, 10, 1, carry 2, 1, 0, 2, 3, यह 4 है, यह 3 है, यह छोटा है, इसको 3 से कर ले, 0, 0, 4, 3, 0, 12, 1, carry, 5, 6, 15, 1, 16, 1, carry 3, 1, 0, 3, 1, 4, छीक है, 4, 6, 2, 0, 0, उपर के आजेगा 3, माइनस करेंगे 5, 2, 1, carry 9, 7 में से 6, माइनस किया 1, अब यह नमबर छोटा है और यह नमबर बढ़ा है, आप क्या करेंगे, पॉइंट लगाके, 0 यहा पे ले लेंगे, अगें इसको मल्टिप्लै करेंगे, इसको हम करेंगे 1 से, 1, 5, 4, 0, 0, 0, 5, 12 में से 4 माइनस किया 8, 8 में से 5 माइनस किया 3, यह चोटा है, हम यहाँ पे क्या लगा देंगे, 0, और पिर, क्योंकि पॉइंट एक दफार लगा दिया जाए तो हम साथ साथ 0s ले सकते हैं, अब ह 2 से, 0, 0, 4, 2, 0, 8, 5, 2, 0, 10, 1, carry 2, 1, the truth, 3, अब छोटा नमबर आ रहा है, 3, 0, 8, 0, 0, 0, माइनस करेंगे, तो 0, 0, 15 में से 8 माइनस किया, 7, 7, again, आपने क्या करना है इसको, यहाँ पे 0 प्लेस करना है, और इसको दुबारा मल्टिप्लै करके, चेक करना है, इसे 5 से कर लें, 0, 0, 5, 4, 20, 2, carry 5, 5, 25, 25 में 2 प्लस किया, तो 27, 7, 2, carry 5, 1, 5, 4, 7, यहाँ पे हमारे पास, किस पे आ रहा है, 5 पे, तो मेरा आंसर क्या बनेगा, 2 प्लस 3.125, उसके बाद 3 में प्लस करेंगे, 1.25 को, अगर किसी नंबर में पॉइंट नहीं होता, तो हम सपोस करते हैं, उसका पॉइंट लास्ट पे है, क्योंकि मेरे पार होल नंबर आ रहा है, 2, 2 में कहीं पे भी पॉइंट नहीं है, तो 2 का पॉइंट कहां होगा, लास्ट पे, यानि 2 से पहले, पॉइंट से पहले 2, तो Means में नहीं तो अगिनक होई इस को यहां पर पॉंट में बाइजे करेंगे झाल जिरू हवान के इस यहां पर प्लस नहीं करना यह खलत अभ आपने प का यह अब्स नहीं करनेगा यह जाएगा फाइव पॉइंट वन तूफाइव एक्लियर है नेक्स्ट आजाएं कुस्टिन नुबर 11 कुस्टिन में 11 में हमारे पास सवाल है तू पॉइंट नुपॉइंट फाइव इंटू 1.005 प्लस 0.5 इंटू 2.75 दिवाइड बै 2.2 मुल्टिप्लाइड बै 4.12 आपने सबसे पहले 2.75 और 2.2 को डिवाइड कर दे रहे हैं डिवाइड करने का वही मैथड है यहां रफ्रक में आपको सॉल्व किया वह नजर आ रहा होगा 2.75 पॉइंट की जगा 1 बाकी वैलियू की जगा 0 डिवाइड बै 2.2 पॉइंट की जग करने कि उसमें कोई ऐससच अपने process लेंगे ए प्लाइकरना आपने क्या करना इन करने के बाद चार्ल वेलियू से पोईड लगाने जान रखिएगा एड करने के बाद आप जो आंसर एडाउस को 2.25 से मल्टिप्लाई कीजेगा तीन स्टेप्स आपने किया हैं डिवियन उसके बाद मल्टिप्लिकेशन और फिर एडिशन